हेलो स्टूडेंट्स, जय माँ सरस्वती। सो स्टूडेंट, हमारी एक्सरसाइज चल रही है थ्री पॉइंट वन, जिसमें हमने अपनी फोर्थ तक क्वेश्चन कंप्लीट कर ली थी। सो आज हमारा question number five, following table show the point of each player scored for four games. Okay, तो यहाँ पे हमें एक टेबल दी गई है, ठीक है, तो जो शो कर रही है कि हमारे जो प्लेयर है कौन कौन से, ए बी एंड सी, और उनने थ्री हमने उनने फोर फोर गेम खेल रखे हैं। तो ना आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चन, तो इस टेबल के ज़रिए हमें क्या नीचे जो क्वेश्चन है उनके आंसर देने। And the first question is find the mean of determine a average number of points score per game. तो हमें ये पूछ रहे हैं कि जो हमारा प्लेयर ए है उसने अपने पर गेम में जो पर गेम में जो उसका एवरेज रहा है उसका क्या करना है, हमें मीन फाइंड करना है। तो हमारा ए का स्कोर होगा, देखो क्या करेंगे, तो सबसे फर्स्ट हो जाएगा हमारे फिफ्थ का फर्स्ट है ये, तो ऐसे करेंगे। तो देखो, तो गेम ए में तो सबसे पहले तो उन उसके गेम का हो जाएगा, गेम वन का कि कितना है उसका फोर्टीन है, गेम टू का कितना है, गेम टू का उसका कितना है सिक्सटीन, ये दे रखे हैं game one, game two, game three, game four. तो ये ए के स्कोर है, ये बी के स्कोर है, ये सी के स्कोर है। ओके, तो यहाँ पे देखो did not play, तो did not play पे क्या हो जाएगा, ज़ीरो आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखो ये हमारे सी का है, बट हम अभी एक एक ही बात कर रहे हैं, तो उसका जो जितने भी उसने गेम खेले फोर चारों गेम, उसमें क्या है उसका एवरेज स्कोर कितना हो रखा है, उसका मीन फाइंड करना है। तो गेम वन में इतना कर लिया, गेम टू में, गेम थ्री में। तो देखो गेम थ्री में कितना करेगा वो टेन। ओके, गेम फोर में क्या करेगा, गेम फोर में कितना करेगा, देखो टेन। अब देखो टोटल स्कोर कितना होगा उसका, टोटल स्कोर, टोटल स्कोर क्या होगा उसका, देखो हमें उसका स्कोर ही तो पूछ रहे हैं ना, तो स्कोर टोटल स्कोर क्या हो जाएगा उसका, उस टोटल स्कोर हो जाएगा इन सब का सम, तो कितना हो जाएगा सिक्स प्लस फोर ज़ीरो, हमारा वन चले गया इधर, तो one plus one plus one plus one कितना हो गया ये फाइव हो गया। तो मीन क्या हो जाएगा उसका, तो मीन, मीन का हमारा क्या होता है, जो फॉर्मूला होता है वो क्या होता है, इनका सम अपॉन टोटल। तो कितने हैं, सम ऑफ स्कोर यहाँ पे आ जाएगा, सम ऑफ स्कोर आ जाएगा उसका, स्कोर अपॉन क्या हो जाएगा, नंबर ऑफ गेम, ठीक है, नंबर ऑफ गेम आ जाएगा, ठीक है। अब सम ऑफ स्कोर कितना है उसका हमें पता चल गया कितना है, फिफ्टी आ गया। तो फिफ्टी अपॉन कितने गेम खेले हैं, वन फोर गेम कर रखे हैं उसने, तो कितना आ जाएगा फोर। तो उसका कितने, ये अगर इसको हम सॉल्व करते हैं तो क्या आएगा, हमारा आ जाएगा फोर वन जा फोर, यहाँ पे चले गया वन हमारा, फोर टू जा एट पॉइंट, अब एट से हमारा टू बच गया तो इधर पॉइंट लगा के ज़ीरो पे इसके आगे क्या आ जाएगा, टू आ जाएगा, तो कितना हो जाएगा फोर फाइव जा, तो उसका एवरेज स्कोर का मीन कितना रहा है, इतना रहा है, ठीक है। तो ये हमारे फर्स्ट का आंसर आ गया। देखो सेकंड क्या कह रहा है हमसे, to find the mean of points per game for C would you divide the total point by three और बाय फोर। तो देखो हमसे कह रहे हैं पहले तो क्या करना है, जो हमारा सी है उसका मीन निकालना है, उसके बाद उसके पॉइंट को जो उसका है would you divided the total points of three और फोर वाई, तो आपने उसको डिवाइड किया थ्री से या फोर से, ये पूछ रहे हैं। देखो आ, मतलब देखो डिवाइड किया, इसका कहने का क्या मतलब है, पहले तो मीन निकालना है, तो मीन निकालने के लिए क्या होता है, देखो सेकंड है हमारे पास सी का स्कोर क्या क्या है, देखो गेम वन उसने खेला, गेम वन, गेम वन में कितना स्कोर था उसका, एट था, गेम टू में कितना था, इलेवन था। अब देखो उसने गेम थ्री तो खेला ही नहीं है, यानी did not play, उसने खेला ही नहीं है उसने गेम थ्री, तो गेम थ्री को हम नहीं करेंगे, सीधे गेम फोर आ जाएगा, यहाँ पे गेम फोर आ जाएगा, ठीक है। ये फॉर सी है, हाँ। तो देखो जब उसका ये आ जा रहा है तो मीन क्या हो जाएगा उसका, देखो इसका प्लस कर लेंगे, इलेवन प्लस फोर हमारा fifteen, fifteen plus eight twenty three हो जाएगा हमारा, ठीक है। तो ट्वेंटी थ्री हमारा जब ये हो रहा है तो इसे किससे डिवाइड करेंगे हम, ट्वेंटी थ्री, मतलब ये क्या हो जाएगा, सम ऑफ स्कोर हो जाएगा, ये सम ऑफ स्कोर हो जाएगा, अपॉन क्या आ जाएगा, नंबर ऑफ गेम आ जाएगा। अब देखो नंबर ऑफ गेम जैसे इसके फोर थे, इसके कितने हो जाएंगे, इसने तो वन टू थ्री कर रखा है, तो हम इसको क्या करेंगे, सम ऑफ गेम हमारा ट्वेंटी थ्री आ रहा है तो अपॉन थ्री कर रहे हैं, जबकि इसको हमने फोर किया था। सो वही हमसे लास्ट वाला क्वेश्चन पूछ रहा है, would you divided, divide the total point three और फोर एंड वाई, थ्री कर रहा है because, because अगर ये ही है या सी है, he played only three games, okay, he not play the game three, okay, उसने नहीं प्ले किया है, he did not play game three, ठीक है। तो उसने सिर्फ तीन कर रखे हैं, इसलिए उसे हम केवल किससे करेंगे, थ्री से। ये हमने क्या कर रखा है यहाँ पे, थ्री से डिवाइड कर रखा है ना, तो केवल क्या करेंगे, थ्री से डिवाइड करेंगे। यहाँ पे आंसर भी कर रखा है किसी ने। अब देखो नेक्स्ट देखो, B played in all four games, तो उसने तो फोर गेम्स खेल भी रखे हैं, देखो यहाँ पे, ठीक है। Would you, how would you find the mean, तो आप उसका मीन को कैसे फाइंड करेंगे, देखो बी प्लेड ऑल गेम्स, या उसने फोर गेम्स कर रखे हैं या ऑल गेम्स कर रखे हैं, बात एक ही है। तो देखो थर्ड है हमारा B played all games, but देखो यहाँ पे बी का फर्स्ट में कितना आ रहा है, ज़ीरो आ रहा है और में आ रहा है, तो इसके लिए क्या करेंगे, तो देखो गेम फर्स्ट, गेम फ़र्स्ट में बी का स्कोर क्या रहा? ज़ीरो रहा। गेम टू में क्या रहा? एट रहा। गेम थ्री में क्या रहा? सिक्स रहा। गेम फोर में क्या रहा? फोर रहा। ठीक है, तो टोटल स्कोर क्या रहा? टोटल स्कोर उसका रहा, इनका प्लस हम कर देंगे, सिक्स प्लस फोर हमारा टेन हो जाता है, टेन प्लस एट एटीन हुआ। तो मीन कितना आ जाएगा? Sum of score upon number of game, ये एन है, ओके, नंबर ऑफ गेम। तो देखो सम ऑफ स्कोर कितना आ रहा है उसका? एटीन। गेम किस कितने प्ले कर रखे हैं? वन टू थ्री फोर, यानी फोर। तो हम उसको फोर से डिवाइड करेंगे। देखो फोर से क्यों डिवाइड करेंगे? बिकॉज़ इस जो हमारा सी है उसने डिड नॉट प्ले, उसने तो खेला ही नहीं, इसने खेला तो है लेकिन स्कोर क्या आ रखा है? ज़ीरो। लेकिन ये क्या होगा? काउंट होगा। ओके, तो इस तरह से क्या आ जाएगा हमारे पास, देखो क्या आ रहेगा, जैसे एट अप एटीन अपॉन फोर है, इसको टू से कर देंगे, नाइन अपॉन टू आ टू आ जाएगा इसका आंसर हमारा। ठीक है, तो ये कर रखा है। ठीक है, अब देखो who is the best, who is the best performer, तो इसमें सबसे अच्छा परफॉर्म किसने कर रखा है? देखो इसका तो पहले ही ज़ीरो आ गया, फिर भी नंबर भी कम ही है इसके। देखो इसने एक गेम खेला ही नहीं है, तो जो हमारा ए है वो क्या है? बेस्ट परफॉर्मर है, तो ए आ गया। ठीक है, तो ऐसे हम इसे सॉल्व करें। एंड द नेक्स्ट क्वेश्चन, जो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखो the marks out of hundred obtained by group student in science test, यहाँ पे उनके नंबर्स दे रखे हैं। फाइंड द, अभी इसका फाइंड करना है हमें क्या, highest and lowest marks obtained by student. तो हाईएस्ट मार्क कितने हैं? देखो इनमें सबको अच्छे से ध्यान से देख लो, हाईएस्ट आपको 95 दिखेगा। ओके, और लोएस्ट क्या है? देखो लोएस्ट भी इसमें ध्यान से देख लो क्या है, लोएस्ट आपको शायद यहाँ पे 39 दिख रहा है। ठीक है, तो ये हमारे हमने लिख रखा है हाईएस्ट एंड लोएस्ट। अब देखो रेंज ऑफ मार्क्स ओबिडेंट, तो रेंज क्या होती है हमारा? लार्जेस्ट माइनस स्मॉलेस्ट। तो लार्जेस्ट ये है, स्मॉलेस्ट ये, इसमें से इसे माइनस करेंगे तो कितना आएगा? 56 के आ गई रेंज आ गई। Mean marks obtained by the group, तो इसका मीन निकाल लेंगे, इन सब का सम कर लेंगे अपॉन इनके नंबर, मतलब कितनी नंबर है ये, तो वो कर लेंगे। मीन आपको निकालना आ ही गया, तो इस तरह से हम इसको भी सॉल्व कर लेंगे। ओके, अब देखो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे यहाँ पे, इसमें भी क्या करना है, the enrolment in a school during six consecutive year was as follows. तो यहाँ पे कुछ ईयर्स दे रखे हैं। Find the mean enrolment of the school for the for this period. तो हमें मीन करना है। देखो जहाँ पे मीन आपको दिख गया तो सिर्फ मीन करना है, बाकी कुछ नहीं। तो इसका भी आप क्या कर लेंगे, मीन कर लेंगे। क्या सम ऑफ, सम ऑफ क्या ये uh, जो भी क्या कर रखा है, इनरोलमेंट है sum of enrolment upon number of enrolment ठीक है तो ये कर लेंगे, आ जाएगा हमारा, ऐसे करके कर लेंगे, ठीक है, ये शॉर्ट में नहीं करना है जैसे मैंने ये वाले क्वेश्चन कर रखा है सेम करना है, ये बहुत शॉर्ट कर रखा है, ऐसे नहीं करेंगे, ओके, ठीक है, अब जो एट्थ क्वेश्चन है यहाँ पे, इसको आप होमवर्क में करेंगे, ओके, इसको आप होमवर्क में करेंगे, ठीक है, थैंक यू गाइस, और देखो हमारा जो नाइन्थ क्वेश्चन है उसे हम कल देखेंगे, ठीक है, ओके।